वंदे मातरम साथियों, जय हिंद। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अग्निवीर योजना को लेकर के। अग्निवीर योजना को लेकर के कहीं ना कहीं युवाओं में बड़ा रोष है, गुस्सा, नाराजगी है। साथियों, इस नाराजगी का कारण क्या है? क्योंकि अग्निवीर योजना के तहत जैसे आर्मी या एयरफोर्स जैसी नौकरियां निकलती हैं, ये नौकरियां केवल चार साल की रह गई हैं, जिसको लेकर के बहुत जो युवा हैं वो गुस्से में हैं, क्योंकि चार साल के बाद तो फिर वो बेरोजगार हो जाने हैं। इस बीच यहां पर अग्निवीर योजना में जो जैसे सौ प्रतिशत युवा जाएंगे नौकरी करने के लिए, उनमें से पच्चीस प्रतिशत को ही रखा जाएगा, बाकी पचपन प्रतिशत या पचपन परसेंट जो वहां पे लोग हैं उनको घर भेज दिया जाएगा कुछ वित्तीय मदद के साथ। तो इसलिए बड़े चिंतित हैं। चलिए, ये तो रहा एक पार्ट अलग। फिलहाल हम बात करते हैं कि ये जो खबर है इतनी तेजी से तूल क्यों पकड़ रही है। समझते हैं सबसे पहले दोस्तों कि अभी लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आया, जिस रिजल्ट को लेकर के आपको पता है बीजेपी की जो सीट है, जितना वो सोच रहे थे उससे बहुत कम आई। यानी अगर पूर्ण बहुमत की बात करें तो पूर्ण बहुमत भी बीजेपी को नहीं मिल पाया, दो सौ चालीस सीट मात्र रह गई थी, जबकि पूर्ण बहुमत के लिए सरकार बनाने के लिए दो सौ बहत्तर सीट का होना जरूरी है। लेकिन क्योंकि दोस्तों सरकार फिर से तीसरी बार माननीय नरेंद्र मोदी जी की बनेगी, यानी बीजेपी की बनेगी, क्योंकि इसका एक कारण है, क्योंकि यहां पर अकेली बीजेपी नहीं है, बीजेपी के साथ और भी पार्टियां मिली हुई हैं, जिसे हम एनडीए कहते हैं। एनडीए में एक जेडी(यू) और टीडीपी, इनका बहुत बड़ा रोल है। टीडीपी जो है वो आंध्र प्रदेश की पार्टी है और जेडी(यू) जो है वो बिहार की पार्टी है। जेडी(यू) के मुख्य या मुखिया का नाम है नीतीश कुमार, और आंध्र प्रदेश के जो मुखिया हैं उनका भी ये कहना है कि हमें विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, यानी कि आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। ये कुछ अपने अपनी शर्तें उन्होंने रखी हैं, हालांकि बहुत सारी शर्तें हैं, इसके बारे में एक वीडियो अलग से बनाएंगे हम लोग। फिलहाल अग्निवीर के बारे में बात करते हैं। तो वहीं एक नेता हैं जेडी(यू) के, बहुत बड़े नेता हैं, आप चित्र यहां पर देख रहे होंगे इनका। इनका नाम है प्यारे साथियों केसी त्यागी। इनका जो कहना है, जिसकी वजह से ये तूल पकड़ रही है बात, वो क्या है समझिए जरा। केसी त्यागी ने कहा है कि एक तो बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, जिससे जो नौजवान हैं, युवा हैं, ये बड़े बेरोजगार घूम रहे हैं, इनको कुछ ना कुछ मदद मिलेगी। तो विशेष रूप से अगर विशेष राज्य का दर्जा बिहार को मिलेगा तो चलो अच्छी बात है, मिलना भी चाहिए। वहां ये भी इस चीज के लिए बोल रहे हैं। लेकिन इनका एक बयान है, इन वीडियो में आपको दिखा दूंगा, लास्ट में लगा दूंगा। इनका कहना है कि अग्निवीर योजना को लेकर के कहीं ना कहीं युवा की वजह से जो है सरकार को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है या बीजेपी को बड़ा नुकसान हुआ है। आप लोग देखिए, जितना ये सोच रहे थे उससे बहुत कम, बहुत डाउन में, क्योंकि इनका कहना था अब की बार चार सौ पार, लेकिन चार सौ पार नहीं हुई। हालांकि बहुत सारे कारण थे चार सौ पार ना होने के या चार सौ सीट ना मिल पाने के, लेकिन उस, उनमें से एक मुख्य कारण था अग्निवीर योजना।
अब इस अग्निवीर योजना को लेकर के इन्होंने कहा क्या, भाई साहब या तो अग्निवीर योजना बंद, बंद करवाई जाएगी, अगर बंद नहीं करवाई जाती है तो इसमें कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन करवाया जाएगा, ऐसा इनका कहना है केसी त्यागी का। केसी त्यागी से पहले आप लोग जानते हैं माननीय अखिलेश यादव जी, जो कि सपा यानी समाजवादी पार्टी के प्रमुख हैं, सैंतीस सीट उनकी आई है, यूपी में सबसे ज्यादा सीट उनकी है। तो उन्होंने, उनका भी कहना था, उनका कहना था कि भाई ये जो बीजेपी ने जो अग्निवीर योजना लेकर के आए हैं, ये योजना बिल्कुल गलत है, तत्काल रूप से या तत्काल प्रभाव से इनको ये योजना खत्म करनी चाहिए। साथ ही साथ सरकार को माफी भी मांगनी चाहिए कि हमने जो है इसको गलत गलती की हमने इस योजना को ला करके, ऐसा उनका कहना है अखिलेश यादव का। इसके अलावा प्यारे साथियों, एक मोस्ट इंपोर्टेंट व्यक्ति के बारे में हम बात करते हैं जिनका नाम है, पूर्व सेना के जनरल हैं जनरल वी के सिंह। उनका प्रस्ताव क्या था, उन्होंने कहा था कि शुरुआती हम लोग जो बैच होगा चार साल का, उस पूरे बैच को हम लोग देखेंगे अग्निवीर के को, और उस पूरे बैच के बाद अगर हमें लगेगा कि कुछ मॉडिफिकेशन करना है या अग्निवीर योजना के साथ क्या करना है, उसके बाद हम लोग डिसीजन लेंगे। और पहला जो बैच है वो कंप्लीट हो गया और यहां पर लोग नौकरियों के लिए जा चुके हैं। तो अब विषय ये है कि अब क्या होगा, अब क्या होगा। हालांकि हम लोग देखो वोट के हिसाब से देखें तो यहां पर मैं एक जो है वो मैप लगा के दिखाता हूं आपको। ये उत्तर प्रदेश का मैप है और यहां पर ये जो नक्शा या मैप दिखाई दे रहा है ये हरियाणा का मैप है। सबसे ज्यादा युवा जो तैयारी कर रहे होते हैं आर्मी वगैरह की, वो इन क्षेत्रों से ज्यादा है, सबसे ज्यादा। हालांकि राजस्थान, राजस्थान के अलावा पंजाब, पंजाब के अलावा बिहार, है ना, और इन राज्यों में ज्यादा लोग तैयारी कर रहे होते हैं, हरियाणा या उत्तर प्रदेश, इनमें सबसे ज्यादा तैयारी कर रहे होते हैं। हालांकि सभी राज्यों से जो है वो तैयारी कर रहे होते हैं, सबसे ज्यादा यहां से कर रहे होते हैं। यहां के युवाओं में सबसे ज्यादा आक्रोश देखने को मिला है देश में, सबसे ज्यादा आक्रोश इन क्षेत्रों में, जो ये वाले क्षेत्र हैं इन क्षेत्रों में सबसे ज्यादा आक्रोश देखने को मिला। ये हरियाणा से लगे हुए सारे के सारे राज्य हैं, इनमें सबसे ज्यादा युवा को आक्रोश मिला है। कारण रहा है उसका अग्निवीर योजना। अग्निवीर योजना को लेकर के युवा पसंद नहीं है, खुश नहीं है। अब सबसे पहले देखो, कुछ लोग, मैंने एक वीडियो बनाई थी और उसमें कहा था, वीडियो थी अयोध्या को लेकर के, मैंने कहा था कि अग्निवीर योजना एक कारण है सरकार की विफलता का। और वहां पर कुछ ज्ञानी लोग कह रहे हैं कि जो अग्निवीर योजना है वो बहुत अच्छी है, कुछ ज्ञानी लोग कह रहे हैं कि अग्निवीर योजना गलत है। हालांकि हम लोग ना बहुत जल्दी किसी चीज को डिसीजन ले लेते हैं, बहुत जल्दी। मैं, मेरे से कोई पूछेगा अग्निवीर योजना गलत है सही है, तो मैं ये नहीं कहूंगा गलत है तुरंत, ना मैं ये कहूंगा सही है, किसी भी डिसीजन को लेकर के, क्योंकि हर पक्ष का एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव वे होता है। मैं केवल ये कह दूं गलत है, मेरा कहना गलत है, क्योंकि मैं उसके पॉजिटिव रेस्पॉन्स को नहीं समझता। मैं ये कह दूं सही है, तो अब इस सिचुएशन में मैं उसके नेगेटिव रिजल्ट को नहीं समझ पा रहा। तो आप लोग समझना, जितना कि मैं समझ पाता हूं कि ये सही है या गलत है, तो उस पर दोनों पक्ष रखूंगा, एक पॉजिटिव के साथ एक नेगेटिव के साथ, जितना मेरे को समझ है। इससे ज्यादा मैं ये नहीं कहूंगा कि भैया बंद होनी चाहिए, चलनी चाहिए। समझना आप लोग खुद कमेंट सेक्शन में करना, क्या अग्निवीर योजना, मैं कहता हूं अगर बंद भी नहीं होती है तो मॉडिफिकेशन जरूर होना चाहिए इसका।
सबसे पहले अगर जो युवा है वो नौकरी देख रहा है, अभी हमारे आसपास क्षेत्र में मैं देखता हूं बहुत लोग तैयारी कर रहे थे। शुरुआत में मैंने आर्मी की तैयारी नहीं की, लेकिन मेरे साथ के जितने भी स्टूडेंट या मेरे साथ के जितने भी मेरे कोलीग्स थे वो सारे आर्मी में जाना चाहते थे, तो आर्मी की लगातार वो तैयारी कर रहे थे। और लगभग एक, एक समय में 50-50 60-60 लोग या युवा एक गांव से दौड़ लगाया करते थे। आज मैं देख रहा हूं वो दौड़ लगाना उन्होंने बंद कर दिया। कारण पूछता हूं मैं जाकर के, भाई नए नए लड़कों से जो 17-18 साल के हैं, मैं भाई आप लोग जो है वो तैयारी क्यों नहीं कर रहे? तो उनका कहना ये अरे आर्मी की कौन तैयारी करेगा, 4 साल की नौकरी है फिर वो बेरोजगार बैठ जाएंगे आकर के। फिर मैं ये कहता हूं कि भाई एक बात बताओ, उसमें से 25% तो परमानेंट हो जाओगे आप, फिर क्यों टेंशन, शायद आप 25% में आ जाओ। बोला चलो शायद मैं 25% में आ जाऊं, और नहीं आया फिर, फिर तो बेरोजगार हो जाऊंगा। तो फिर मैं उनसे कहता हूं कि भाई हो सकता है कि आपको कुछ वित्तीय मदद मिलेगी, आपको कुछ लाभ मिलेगा फाइनेंशियल, तो उससे कुछ आप अपना स्टार्टअप कर सकते हो। बोला कितना लाभ मिलेगा, 10 20 50 लाख, उसमें क्या स्टार्टअप किया जा सकता है आज की डेट में? कुछ नहीं हो सकता, शादी ब्याह हो पाएगा, काम खत्म, फिर बराबर हो जाएगा। हालांकि सबसे बड़ी बात यह है कि 4 साल के बाद वो युवा क्या करेगा। ये 18 से लेकर के 22-23 साल तक की एक उम्र होती है जिसमें व्यक्ति अच्छे ढंग से पढ़ सकता है, मेहनत करके कहीं अच्छी जगह पर नौकरी ले सकता है, या वो डॉक्टरी की तैयारी या फिर वो इंजीनियर की तैयारी भी 18 साल से लेकर के और 22-23 साल तक करता है। इस बीच उसे आप अपनी योजना में रख लें, अग्निवीर योजना में, तो अब वो किसी दूसरे काम का नहीं रह जाता है। फिर वो क्या करेगा, बेरोजगार आकर के घर पे, बताइए, सोचिए। मैं, ये मेरा मानना है, मैं ये नहीं कह रहा कि सरकार गलत है, अग्निवीर योजना गलत है ना, मैं सिर्फ जवाब लेना चाहता हूं कि वो फिर क्या करेगा इस बीच। अगर वो अग्निवीर योजना या किसी भी योजना में नहीं लगता है तो मेरे भाई वो कुछ ना कुछ स्टार्टअप अपना जरूर कर लेगा, लेकिन वहां नौकरी के बाद शायद वो काम नहीं कर पाएगा जैसा मुझे लगता है। तो ये गलत है। वैकेंसी आपको कम देनी है, देते रहो देते रहो, जो लोग होंगे काबिल वो लग जाएंगे, अन्यथा लोग अपना स्टार्टअप देखेंगे, अपना काम देखेंगे। अग्निवीर के चक्कर में रह करके कहीं ना कहीं ना तो वो परमानेंट रह पा रहा है ना वो कहीं और का रहेगा, ऐसा मुझे लगता है। ये नेगेटिविटी है। पॉजिटिविटी क्या है? पॉजिटिविटी ये है कि जितने ज्यादा लोग जाएंगे अग्निवीर में तो उस देश को जो है लाभ ये मिलेगा कि उस देश में ज्यादा ऐसे युवा होंगे जो ऑलरेडी ट्रेनिंग कर चुके होंगे। जैसे इजराइल में देखिए आप लोग, इजराइल में हर एक व्यक्ति को जो है ट्रेनिंग करना जो है कंपलसरी है आर्मी की। तो कुछ चेंजिंग होने चाहिए, ऐसा हो कि भाई देश में अगर कोई ट्रेनिंग करना चाहे युवा तो कर सकता है, जोर दबाव नहीं है उसके पास। लेकिन नौकरी का लालच इस तरीके से कि 4 साल तक नौकरी करने के बाद तो क्या करेगा फिर वो। शायद मुझे इसका जो है नेगेटिव प्रभाव ज्यादा लगता है। बाकी मैं बहुत बड़ा ज्ञानी या बहुत ज्यादा तो इन चीजों पर रिसर्च करके नहीं समझा सकता आपको, है ना। लेकिन आप लोग बड़े ज्ञानी हैं, सब लोग जो वीडियो देख रहे हैं वो प्लीज पर्सनली अपनी कमेंट जरूर करना कि ये युवाओं के लिए क्या अग्निवीर योजना सही है या गलत है। गांव देहात में शादी तक कोई नहीं करना चाहता अग्निवीर के साथ। अग्निवीर का कोई बच्चा होगा तो उसकी शादी शायद नहीं कर रहा है कोई भी, मैं देख रहा हूं अपने क्षेत्र में आसपास। अगर दूसरी कंडीशन में हो तो हो सकता है, लेकिन मैं जो देख रहा हूं, मैंने दो तीन ऐसे केस देखे हैं अग्निवीर में लगे हुए हैं बच्चे, ठीक है, और वो उनकी शादी के लिए अगर लड़की वाला आता है तो वो शायद खुश नहीं होता। पर्सनली मैं कह रहा हूं, मेरा कोई ऐसा ओपिनियन नहीं है ओवरव्यू सबके लिए, ठीक है। तो आप जरूर अपना जो है कमेंट शेयर करना, और मेरे हिसाब से इसमें कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन जरूर होना चाहिए और शायद अब होगा जरूर, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।